नमस्कार, Prabhasakshi देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ अंकित सिंह। वक्त संसद डायरी का है। Tawang में चीन के साथ झड़प को लेकर आज भी संसद में संग्राम जारी रहा। विपक्षी दल सरकार पर जबरदस्त तरीके से निशाना साध रहे हैं। राज्यसभा में चीनी अतिक्रमण को लेकर हंगामा जारी रहा। इसकी वजह से कार्यवाही भी बाधित हुई। इसके साथ ही संचार मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बीएसएनएल को लेकर बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि यूपीए सरकार के दौरान बीएसएनएल को दुधारू गाय मानते हुए अत्याचार किया गया। इसके साथ ही पीयूष गोयल ने इस बात की जानकारी दी है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच मुक्त व्यापार समझौता 29 दिसंबर से प्रभावी हो जाएगा। भाजपा के एक सांसद ने आज एक देश एक मतदाता सूची की व्यवस्था की मांग कर दी। वहीं राज्यसभा में अगर उड के गैरकानूनी कारोबार पर रोक लगाने और निर्यात प्रक्रिया को सरल बनाने की मांग उठी। सरकार ने इस बात की भी जानकारी दी है कि देश के 22 राज्यों में लंपी रोग ने अपने पैर पसार लिए हैं। आज संसद में क्या कुछ हुआ है ये हम आपको बताते हैं। लोकसभा में आज उस समय हंगामे की स्थिति उत्पन्न हो गई जब महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने एक सांसद को सदन में आमतौर पर उपयोग किए जाने वाले संबोधन माननीय सदस्य के स्थान पर जेंटलमैन कहा। कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी ने ईरानी द्वारा उक्त सांसद को जेंटलमैन कहे जाने का विरोध किया। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडविया ने शुक्रवार को लोकसभा में कहा कि सरकार की तरफ से जो क्षय रोग यानी कि टीबी के खिलाफ जिस तरह का अभियान चलाया जा रहा है और लोगों की इसमें जिस तरह की भागीदारी हुई है, उसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि देश 2025 के आखिर तक इस बीमारी से मुक्त हो जाएगा। सरकार ने शुक्रवार को बताया कि 1 अक्टूबर 2022 से 5G सेवाएं शुरू हो चुकी हैं और 26 नवंबर तक देश के 50 शहरों में यह सेवाएं दी जा रही हैं। राज्यसभा को एक प्रश्न के लिखित उत्तर में संचार राज्य मंत्री देवू सिंह चौहान ने यह जानकारी देते हुए बताया कि 14 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों दिल्ली, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, तेलंगाना, राजस्थान, हरियाणा, असम, केरल, बिहार, आंध्र प्रदेश और गुजरात के 50 शहरों में 5G सेवाएं दी जा रही हैं। राज्यसभा में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने शुक्रवार को कहा कि सरकार डिजिटल उधारी देने वाले विभिन्न चीनी ऐप द्वारा आम आदमी को उत्पीड़न व धोखाधड़ी से बचाने के लिए ठोस कार्रवाई कर रही है। उच्च सदन में शून्यकाल के दौरान तृणमूल कांग्रेस के सदस्य नदीमुल हक ने डिजिटल उधारी देने वाले ऐप द्वारा आम आदमी के साथ किए जा रहे धोखाधड़ी का मुद्दा उठाया था। लोकसभा में शुक्रवार को विभिन्न दलों के सदस्यों ने अपने अपने राज्य और संसदीय क्षेत्रों में खनन से संबंधित मुद्दे उठाए और केंद्र सरकार से दुर्लभ मदा एवं खनिज तत्वों को प्राथमिकता देने की मांग की। सदन में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने शून्यकाल में दुर्लभ मृदा एवं खनिज तत्वों से संबंधित मुद्दा उठाते हुए दावा किया कि केंद्र सरकार अभी तक 90 प्रतिशत से ज़्यादा दुर्लभ मृदा खनिज चीन से आयातित कर रही है, जिसमें परमाणु ऊर्जा समेत 20 से अधिक महत्वपूर्ण उत्पादनों में इस्तेमाल होने वाले 26 अहम खनिज शामिल हैं। इसके अलावा निशिकांत दुबे ने भी अपने संसदीय क्षेत्र और झारखंड में हो रहे अवैध खनन का मुद्दा संसद में उठाया। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने शुक्रवार को राज्यसभा में कहा कि भारत और ऑस्ट्रेलिया मुक्त व्यापार समझौता 29 दिसंबर से प्रभावी हो जाएगा और ब्रिटेन, कनाडा सहित कई देशों के साथ इस संबंध में बातचीत चल रही है। गोयल ने राज्यसभा में प्रश्नकाल के दौरान पूरक सवालों के जवाब में यह टिप्पणी की है। लोकसभा ने शुक्रवार को एक संविधान संशोधन विधेयक को मंजूरी दी, जिसमें हिमाचल प्रदेश के हाटी समुदाय को अनुसूचित जनजाति की श्रेणी में शामिल करने का प्रावधान है। निचले सदन में संविधान अनुसूचित जनजातीय आदेश तीसरा संशोधन विधेयक 2022 पर हुई चर्चा का जवाब देते हुए जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा कि यह विधेयक हिमाचल प्रदेश के उन क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए लाया गया है, जो वर्षों से सुदूर दुर्गम पहाड़ी क्षेत्रों में अपनी सांस्कृतिक परंपराओं के साथ आए हैं। सरकार ने शुक्रवार को बताया कि देश के 22 राज्यों में पशुओं को लंपी त्वचा रोग होने की सूचना मिली है। मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने राज्यसभा को यह लिखित उत्तर में जानकारी दी है। सरकार ने शुक्रवार को लोकसभा में बताया कि हाल में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान के सर्वर को हैक किया जाना एक साइबर हमला था, लेकिन हैकर्स ने किसी फिरौती की मांग नहीं की है। लोकसभा में सुशील कुमार सिंह, अदूर प्रकाश, पोन गौतम सिंगामणि, साजिदा अहमद, एंटो एंटनी, जयप्रकाश, हनुमान बेनीवाल और राकेश सिंह के प्रश्न के लिखित उत्तर में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण राज्य मंत्री डॉक्टर भारती पवार ने ये जानकारी दी है। सरकार ने शुक्रवार को बताया है कि वर्तमान में भारतीय रेल में किसी भी नियमित गाड़ी के परिचालन के लिए निजी संचालकों की सेवा नहीं ली जा रही है और न ही ऐसा कोई प्रस्ताव विचाराधीन है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने राज्यसभा को एक प्रश्न के लिखित उत्तर में ये जानकारी दी है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।